विजयादशमी के मौके पर पटना के गांधी मैदान में ravan dahan की पूरी तैयारी कर ली गई है। इस बार रावण की लंबाई 70 फीट है ताकि रावण वध देखने आने वाले लोग आसानी से देख सकें। आज दोपहर ठाकुरबाड़ी मठ से राम की सेना निकलेगी, जो जेपी गोलंबर होते हुए गांधी मैदान पहुंचेगी। गांधी मैदान पहुंचने के बाद राम की सेना अशोक वाटिका में तोड़फोड़ करेगी। इसके बाद शाम पाँच बजे श्रीराम दशानन रावण का वध करेंगे। इसके बाद कुंभकर्ण और मेघनाथ का वध किया जाएगा। इस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर भी मौजूद रहेंगे। हर साल रावण वध कार्यक्रम के दौरान गांधी मैदान में हजारों की संख्या में भीड़ जुटती है। इसको लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। इसके साथ ही गांधी मैदान में चारों तरफ बैरिकेडिंग की गई है। साथ ही पटना के ट्रैफिक रूट में भी बदलाव किया गया है। इस साल राजस्थानी वेशभूषा में आपको रावण पटना के गांधी मैदान में देखने को मिलने वाला है। रावण को रंग बिरंगे कपड़े पहनाए गए हैं। रावण वध के दौरान खास आतिशबाजी की व्यवस्था भी की गई है। राम लीला मंच के संयोजक ने बताया है कि आतिशबाजी की पूरी और एकदम खास व्यवस्था इस बार आपको पटना के गांधी मैदान में देखने को मिलने वाली है। उन्होंने ये भी कहा है कि बड़ी संख्या में लोगों की भीड़ गांधी मैदान में जुटती है ताकि रावण वध को वो देखे। ऐसे में रावण वध के बाद यह भीड़ एक साथ मैदान से बाहर नहीं निकले, इसको लेकर भीड़ नियंत्रित करने के लिए भी पूरी व्यवस्था की गई है। वहीं आपको बताएं कि आज मंगलवार को यानी विजयादशमी के मौके पर रावण वध के दिन सड़कों पर वाहनों का परिचालन भी बंद रहेगा। कई रूटों को डाइवर्ट कर दिया गया है। तो पूरी तरह से राजधानी पटना के अंदर, शहर के अंदर परिचालन खासकर वाहनों का इस बार वर्जित रखा गया है। वहीं आपको ये भी बता दें कि पार्किंग की भी व्यवस्था कई जगहों पर की गई है, लेकिन ये पार्किंग की व्यवस्था खासकर पास धारक वाहनों के लिए ही है। तो ऐसे में राजधानी पटना के अंदर आपको आज का दिन बेहद ही अलग दिखाई देने वाला है, क्योंकि पूरा पटना आपको गांधी मैदान में शाम को नजर आएगा। रावण वध के दौरान जो भीड़ उमड़ती है वो किसी से छिपी नहीं है। रावण, कुंभकर्ण और मेघनाथ का वध आज आपको गांधी मैदान में देखने को मिलेगा। तो अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो शाम पाँच बजे से पहले ही गांधी मैदान में पहुंच जाएं, क्योंकि एक बड़ी भीड़ आज भी गांधी मैदान में आपको दिखेगी। अधर्म पर धर्म की जीत, असत्य पर सत्य की जीत को लेकर जो रावण वध किया जाता है वो पूरे प्रदेश भर में और देश भर में आपको देखने को मिलता है।
लेकिन राजधानी patna में कई सालों से जो ये सिलसिला शुरू हुआ है वो आज भी बरकरार है।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।